नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 6 जून 2024 शनि जयंती के महान अवसर पर शनिदेव की कृपा प्राप्ति करने हेतु कुछ दिव्य प्रयोग बताने के, जिन्हें करके आप शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी मैं आपको शनिदेव की कृपा प्राप्ति हेतु कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, जिसे अब तक आप करते आ रहे हैं और शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति भी आपको मिल रही है। तो वहीं एक ऋण से मुक्ति का प्रयोग भी आज मैं आपको बताऊंगा। देखा जाए तो वर्तमान समय में बीते वर्ष की भांति ही कर्क और वृश्चिक इन दोनों राशि के जातकों को शनिदेव की ढैया चल रही है। तो वहीं तुला राशि के लिए शनिदेव आपकी राशि से पंचम में चल रहे हैं। मकर, कुंभ और मीन इन तीन राशियों को साढ़े साती चल रही है, यानी छह राशियां जो वर्तमान समय में शनिजन्य पीड़ा से कहीं ना कहीं पीड़ित दिखाई पड़ रही हैं। अब इसके अलावा वो सभी लोग जिनकी जन्म कुंडली में शनिदेव मारक हैं और उनकी दशा है, अथवा वो सभी लोग जिनकी कुंडली में चंद्रमा से शनि युक्त या दृष्ट हैं, यानी चंद्रमा शनि का दृष्टि संबंध है, तो वहीं जिनकी कुंडली में शनिदेव का जन्म कुंडली के बारहवें भाव से संबंध है, लग्न से संबंध है, चतुर्थ से संबंध है, सप्तम से संबंध है, दसम से संबंध है, एकादश से संबंध है, सूर्य से संबंध है, तो समझ लीजिए कि ये कहीं ना कहीं आपको पीड़ा देने वाली स्थिति है, आपको कष्ट देने वाली स्थिति है। प्रिय दर्शकों, आप किसी भी तरह से शनिजन्य पीड़ा से यदि पीड़ित हैं तो आपको इस सुअवसर का लाभ उठाना चाहिए। देखा जाए तो शनिदेव को न्यायाधीश कहा गया है, एक ऐसा न्यायाधीश जो केवल और केवल न्याय करना जानता है, जिसके हाथों कभी अन्याय हो ही नहीं सकता।
प्रिय दर्शकों, शनिदेव की जब चर्चा आती है तो सीधी सी बात है, आपको ये बताना ही होता है कि ये न्यायाधीश है। हमेशा याद रखिए, ये काल पुरुष का दुख है, काल पुरुष का विषाद है। जब हम अपने मार्ग से भटक जाते हैं, पथभ्रष्ट हो जाते हैं, तो वहीं पर शनिदेव की दृष्टि काम आती है। बस उनकी थोड़ी सी वक्र दृष्टि होती है और फिर हम अपने सही मार्ग पर आ जाते हैं। प्रिय दर्शकों, विगत कई वर्षों से शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति हेतु तेल का एक प्रयोग जो शिव मंदिर में जाकर के आपको करना है, ये मैं बताते आ रहा हूं और केवल बताते नहीं आ रहा हूं, इसका प्रभाव आप सभी को मिल रहा है। आप इसके प्रमाण हैं कि ये प्रयोग आपके लिए बेहद लाभप्रद सिद्ध हो रहा है। तो मैंने जिन छह राशि के जातकों की चर्चा की वो तो हर हाल में करें। आने वाले वर्षों में देखें तो सिंह राशि को और धनु राशि को शनि की ढैया लगने जा रही है, तो वहीं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए शनिदेव आपकी राशि से पंचम में होंगे। मकर राशि साढ़े साती से मुक्ति पालें तो फिर इसके बाद बारी आती है कुंभ की, मीन की और मेष की। ये सब 2025 के मार्च के बाद इस तरह की स्थिति में आ जाएंगे। तो अभी से अगर सचेत हो जाएं, सतर्क हो जाएं, सावधान हो जाएं, तो कहीं ना कहीं शनिजन्य पीड़ा से आप बच सकेंगे। क्या करना है तो 6 जून शनि जयंती के दिन आप प्रातः काल ही किसी शिव मंदिर में चले जाइए और मैं प्रयोग बताया करता हूं, किसी लोहे के पात्र में अगर हो सके तो तेल ले लें और अपना दाहिना हाथ एकदम शिवलिंग का जो नीचे का हिस्सा होता है अर्घ्या, इस बार आपको दिखाने के लिए, क्योंकि मैं विगत कई वर्षों से इस विषय को दिखा रहा हूं, बता रहा हूं, पर आप या तो ठीक से समझ नहीं पाते या आपको दिखाना पड़ता है। ये शिवलिंग है, जैसा कि आप मंदिर में आप जाएंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा। अब ये यहाँ ऐसे पित्तल का बना हुआ है, मंदिर में ये सब हो सकता है पत्थर इत्यादि का हो। आपको यहां हाथ लगाना है, ये वाले हिस्से में, न तो शिवलिंग न शिवलिंग का अर्घ्या, ये सब छोड़ करके यहां नीचे के हिस्से में। अब मान लिया जाए कोई ऐसा शिव मंदिर है जहां इतना ही हिस्सा है, ये वाला निकला दिखाई नहीं पड़ता, तो यहां नीचे। लेकिन याद रखिए कि ये शिवलिंग भगवान भोलेनाथ, माता पार्वती, इनके नीचे ही आपको यहां पर हाथ लगा देना है। और हाथ लगाने के पश्चात एक हाथ से यानी बाएं हाथ से आपको तेल की धार देनी है। ये जो हिस्सा है आप जानते हैं, मणिबंध के बाद का जो हिस्सा यहां से लेकर के सीधा मध्यमा उंगली तक, ये शनि पर्वत है। बिल्कुल आपको यहां से तेल की धार देनी है और सीधा सीधा शनि पर्वत होते हुए शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति हेतु आपको क्या करना है, भोलेनाथ से भी प्रार्थना करते रहनी है और मन ही मन शनिदेव के बीज मंत्र का जप ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का लगातार आपको जप करते रहना है और तेल की धार लगातार आपको गिराते रहनी है। जितना आपके पास तेल है वो गिरा लीजिए। ये प्रयोग आपको एकदम आसानी से आप कर सकते हैं। मान लीजिए कि ये प्रयोग के अलावा भी अगर आप कुछ करना चाहते हो तो आपके पास एक और प्रयोग है, वो है शनि प्रतिमा के ऊपर तेल चढ़ाना। अब हर जगह शनिदेव का मंदिर नहीं है तो सबसे सरल है शिव मंदिर हर जगह है, तो ये आप कर लीजिए। प्रिय दर्शकों, मैं हर वर्ष एक ही बात कहा करता हूं, हमेशा एक ही बात कहा करता हूं। वैसे तो ये शिवजी के लिए जो उपाय मैंने बताया, इसके अलावा शनि प्रतिमा पर तेल चढ़ाने की विधि मैंने बताई, पर हमेशा ये याद रखिए कि शनिजन्य पीड़ा से मुक्ति का जो सर्वश्रेष्ठ मार्ग है वो सिर्फ एक है। इस मार्ग पर आप चलेंगे तो केवल शनिदेव क्यों, काल भी आपकी तरफ वक्र दृष्टि डालने से पहले एक बार सोचेगा, और वो है हनुमान जी की शरणागति। इनकी शरण में अगर आप हैं तो फिर आपको चिंता की आवश्यकता नहीं। देखिए, एक बात सत्य है कि हमारे जो प्रारब्ध हैं, हमारे जो कर्म हैं, वो तो हमें भोगने ही होंगे। हम चाहे लाख जतन कर लें, लाख उपाय कर लें, नाभुंग तंक्षीयते कर्म जन्म कोटि शतैरपि, हमें भोगना है। इस बार नहीं भोगते तो अगली बार भोगना होगा। हो सकता है हम बहुत बड़ा उपाय करते करते अपने आप को या भगवान से प्रार्थना करते कराते बच जाएं, फिर अगली बार तो एक सवाल मन में खड़ा हो जाता है, फिर क्यों बचें, इसी बार भोग लेते हैं। देखिए, सर्वश्रेष्ठ यही है। भागने की जगह हम अगर अपने बंधन कर्म बंधनों को काटने के लिए उसे भोग लें तो वो सर्वश्रेष्ठ विधान है। पर फिर हम भगवान की आराधना क्यों करें, हम फिर भोग लेते हैं। क्योंकि अगर इतना ही ध्यान रखिए कि उनकी शरणागति को पकड़े रहिएगा तो हो सकता है कर्म बंधन के कारण आपके ऊपर परेशानियां आएंगी, परेशानियों के बिल्कुल भयानक काले बादल आएंगे, हो सकता है वो खूब गरजें भी, हो सकता है बरस भी जाएं, तब भी वो छत्र छाया आपके ऊपर बनी रहेगी और दूसरों के नजरों में ये दिखाई पड़ेगा कि इनके ऊपर तो भयानक काले बादल बरस रहे हैं, लेकिन आप सुरक्षित निकल जाएंगे। सो हनुमान जी की शरणागति में बने रहिए, शनिजन्य पीड़ा से आप बच जाएंगे। प्रिय दर्शकों, एक और बात, बीते विगत कई वर्षों से आपको मैं ऋण से मुक्ति के प्रयोग बताते आ रहा हूं और ये प्रयोग भी आपके लिए बेहद कारगर सिद्ध हुआ है और इसे करके भी आप अपने ऋण इत्यादि से जो मुक्ति के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, आपको उसमें लाभ मिल जाएगा। हमेशा याद रखिए, शनिदेव न्याय के देवता हैं, न्यायाधीश हैं। अब आज के समय में या हमेशा से ही देखने में ऐसा आता है कि किसी ने आपका पैसा ले लिया, लेने के समय तो वो गाय था, जिसने भी लिया लेने के समय वो गाय था। गाय का अर्थ है उससे सीधा तो कोई था ही नहीं, उससे दीन उससे हीन तो कोई था ही नहीं। और जब बात देने की आए तो वो शेर है, एक ऐसा शेर जो आप ही के ऊपर दहाड़ रहा है, जिसने उसकी कभी सुरक्षा की थी। अब इसमें आपका कोई दोष नहीं, क्योंकि आपने तो वही किया जो मानव का कर्तव्य है, आपने वक्त आने पर उसकी मदद की थी। दो बातें हैं, मैं हमेशा कहा करता हूं, दो तरह के लोग हैं। एक लोग तो वो हैं जो सचमुच देना चाहते हैं। मैं हमेशा हर दिन ऐसे लोगों से मिलता हूं जो भीतर से दुखी होते हैं और मुझसे ये पूछते हैं कि शास्त्री जी बिना पैसा लौटाए मैं मर तो नहीं जाऊंगा। और ये उनकी सोच, उनके भीतर का ये डर ही मुझे विश्वास दिलाता है कि नहीं, अभी हम मानव हैं और हमारे अंदर ये विचार जीवित है। देखिए इनके अंदर डर है, ठीक है, परिस्थितियां सबको बांधे हुए हैं, हम सब परिस्थितियों के वशीभूत हैं, फंसे हुए हैं। और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो लिए और ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, उनका वो सिद्धांत है, उनको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप मर रहे हैं, कि आप जी रहे हैं, कि आपकी बेटी का विवाह रुका है, कि आपका स्वास्थ्य डैमेज हुआ है, आपको डॉक्टर के यहाँ जाना है, पैसे की जरूरत है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे लोगों के लिए मेरे पास कोई उपाय नहीं है और मैं कुछ कर भी नहीं सकता और कोई कुछ नहीं कर सकता। उसको आपको समय के ऊपर छोड़ देना होगा। प्रकृति के दंड विधान में उनके लिए दंड है, जब प्रकृति उनके लिए दंड निर्धारित करेगी तो आप भी यहीं रहेंगे, आप देख लीजिएगा, कोई न बचा है न बचेगा। हमेशा याद रखिए, आप जब दंड देने जाते हैं तो आप बहुत छोटा छो, छोटा सा दंड देकर के हट जाते हैं, और जब प्रकृति दंड देने जाती है तो वह बहुत भयावह दंड देती है। तो आपको कुछ नहीं करना ऐसे लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए बस शरणागति ग्रहण किए रहिए और प्रार्थना करिए। बाकी आपको एक काम करना है, अगर आप ऋण से ऋण पैसा देकर के आपका फंस गया है कहीं और प्राप्त नहीं हो रहा है, या ये दोनों ही तरह से काम आता है, इस इस प्रयोग को मैं दोनों ही जगहों पर कराता हूं और इससे मुक्ति का मार्ग मिलता है। तो फंसा हुआ पैसा है उसमें भी ये काम आएगा, और ऋण से अगर आप ग्रसित हैं उसमें भी ये काम आएगा। एक जलदार नारियल लीजिए और उस नारियल में देखेंगे आप तीन छेद होता है, तीन आंखें आपको जलदार नारियल में दिखाई पड़ जाएंगी। उन आंखों में एक में किसी में छिद्र कर दीजिए किसी धारदार नुकीले धातु से, उसका जल नहीं निकालना है, उस जल में और शक्कर भर दीजिए, इतना शक्कर भरिए कि पानी में शक्कर घुलते चला जाएगा, धीरे धीरे उसमें बैठ जाएगा। जितना आप शक्कर डाल सकते हो, मुंह थोड़ा छेद बड़ा करके उसमें शक्कर भरिए।
और इसके पश्चात घर से दूर, और ये प्रयोग करते हुए अगर आप ऋण में फंसे हुए हैं तो ऋण से मुक्ति की प्रार्थना करते हुए, और अगर आपका कोई पैसा लेकर के बैठ गया है जो दे नहीं रहा है, विशेष रूप से उन लोगों के लिए है कि आपका पैसा फंसा हुआ है, दे नहीं रहा है सामने वाला, तो मन ही मन उस व्यक्ति की मन में कल्पना करते हुए कि वो व्यक्ति मेरा पैसा लौटा दे, ऐसा शनिदेव से प्रार्थना करते हुए उस नारियल के अंदर शक्कर भर के और घर से दूर थोड़ा कहीं निर्जन स्थान हो, शांत स्थान हो, खाली जगह हो, उस जगह में जाकर के गड्ढा खोद करके उसके भीतर दबा दीजिए। ये प्रयोग काम करता है और इससे दोनों ही परिस्थितियों में आपको राहत मिल जाती है। तो ये प्रयोग अवश्य कर लीजिएगा। और फिर से मैं दोहरा देना चाहता हूं, शनि जयंती का ये जो अवसर है इसे गंवाइएगा मत। मान लीजिए कि न तो आप उन छह राशियों के अंतर्गत आते हैं, न पैसा आपने दिया हुआ है, न लिया हुआ है, किसी भी तरह से आप फंसे नहीं हैं, पीड़ित नहीं हैं, तब भी मेरी राय है हनुमान जी की आराधना तो करनी ही चाहिए आपको। बाकी वैसे मैंने जो शिवलिंग के नीचे, शिवलिंग के अर्घ्या के नीचे जो मैंने तेल की धार देने की बात बताई है, ये अवश्य कर लीजिएगा। शनि कारक है तो, अकारक है तो आपको हर तरह से राहत मिल जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।